असलाम लोकुम दोस्तों कैसे हो उम्मिट करते हैं आप सब खेरेस होंगे दोस्तों आज मैं आपको साथी के जो सप्लायर कमपनियां होती है उसके बारे में जानकारे देने वालों कि सप्लाइर कमपनियां होती क्या है कैसे काम करती है और कैसे बहुत सारे सप्लाइर कमपनियों फज जाते है और उसके अलामा जो लोग भी सप्लाइर कमपनियों जाना चाते है तो कैसी कमपनियों जाए कैसी कमपनियों नहीं जाए क्या सबी सप्लायर कंपनियां खराब होती है या कुछ अच्छी भी होती है इसके बारे में आपको पूरी डिटेल बताऊंगा आपको तो वीडियो को लाइक सेर और चैनल को सब्सक्राइब जरोड़ किजिएगा अभी जो लोग भी सवादी अरप जा रहे हैं तो उनको यही भी बोला जा रहा है कि आपको हेलफर का काम करना है और आपको नहीं की बेजों है आपको जाकर इसकान होता है क्यों में जाता हैं जो कुछ भी काम नहीं मालूमें जिनको कि वही लोग उस 거예요 जाते और फ़ुजांते तो इसी बार हम आपको बताऊं गाता हूं सबसे पहले मैं बता दाता हम सप्लाइर कमपनियों का काम कैसे होता है कैसे वो काम करती है क्या पूरसेस होता है उनका जो भी सप्लाइर कमपनियों होती है उनके पास कोई काम नहीं होता है जैसे अपने पास अपने इंडिया में जो इसे लोग बोलते है ठेकेदार यानि जो आदमियों को ठेके पर रखता है उसके हिसाब से ठेके पर पूरा काम ले लेता है उसके बदल उनको कुछ मजदूरियों गरे देता है उसी तरह से काम करती एक सप्राइर कंपनिया इनके पास खुद का कोई फैक्टरी कोई काम कुछ भी नहीं है यह लोग बस दूसरे कंपनियों को पर डिपेंड करती हैं एक लेवर का तीन हजार चारहजार जो भी आठिक बनता वो ले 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 लेते हैं यह लोग आदम्हीं को बुलाते हैं और उस आदमियों से लग पैशा कमाते हैं ना कि हो ऊ으 कोई काम है कोई कमपनी भी नहीं कोई काम भी नहीं है और जो डारेट कमपनी या होती है जिसके पास खुद का कमपनी है खुद का काम है खुद की फैक्टरी है उनमें ऐसा कुछ नहीं होता है उसका बीजा भी मिलना भी बहुत मुश्किल हो गया है को उसमें बीजा तो इसू तो हो रहा सप्लाइर कमपनियों की बात क्यों काम कैसे करती है अब बात करने तक क्या सभी सप्लाइर कमपनियां खराब होती है या कुछ अच्छी भी होती है देखिए इसमें से कम से कम से कम सतर से 80% सप्लायर कमपनियां बेकार ही होती है और अच्छी नहीं होती है 30-20% ही ऐसी है जो अच्छी भी होती है कोई को बहुत सारे सप्लायर कमपनिया है जो बहुत अच्छा काम करती है उनके पस हमेशा काम रहता है हमेशा वरकरों को ख्याल भी रखती है उनका हग भी नहीं माती, सेलरी भी टाइम पर देती है, चाहे काम हो, चाहे ना हो उनके पास, ठीक है न, तो ऐसे कंपनियां में जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो 70% कंपनियां है, सप्लायर, वो बहुत बेकार होती है, उनके पास काम भी नहीं रहता, जब काम को किया करती, रूम पर भी टा देती है, क्खाने का भी पैसा ने देती है, ना है, शिलरी बेती है तो इस तरह से आप लोग पहले आने से पहले पता करने कि आपका जो कंपनी है वो सप्लायर है कि नहीं है और सप्लायर है भी तो किस काटेगरी माती है अच्छी सप्लायर कंपनी है या फिर बुरी सप्लायर कंपनी है इसके बारे पता करना भी बहुत ज्यादा मुश्किल है, आसान ही है, लेकिन पता तभी होगा आपको जब आपका बीजा स्टम्प हो जाएगा, आपके बीजा पे पासपोट पे बीजा की मिल जाएगी या फिर अभी तो A4Sisc का प्रेपन मिलेगा जब जैसे आपका बीजा स्टम्प होगा, लायन चेक करेंगे तो इसे ही आपको पता चल जाएगा कि कमपनी सप्लायर कमपनी है कि नहीं है और यह लोगों का पैसा खाती एक नहीं खाती अच्छी कमपनी है या फिर बेकार कमपनी है आपको पता चलेगा उससे पहले आपको पता नहीं चलेगा तो इसलिए आप लोगों से र कंपनी है कैसी इस कंपनी में जाना चाहिए और नहीं चाहिए अगर आप ड़ेश जार रुपए ही उसको दिये होंगे तो आपको पता होने बाद आपका पूरा पैसा पज जाएगा फिर आपका जो आट-ड़ेश जार रुपए नुकसान हुआ है वही नुकसान होगा नहीं तो कहीं आप लाग डेर्ण लाग पचास हजार अगर उसको दे दिये हैं और उसके बाद आपका भीजा इस्टंप हुआ तो फिर आपको मालूम हुआ कि यह तो कमपनी बेकार कमपनी है तो फिर आपको जाने से कोई फाइदा भी नहीं होगा और आपका पैसा भी बरबाद हो जाएगी अगर आपको हमारे WhatsApp गुरूप में जोड़ना है तो अपना नमबर कमेंट में दे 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 जिएगा मैं उसको गुरूप में एड़ कर दूँगा साथ दिन के बार अटो में टिल के लिए चालू हो जाएगा हमारा WhatsApp गुरूप का लिंक अगर आप चाहे तो जाकर हमारे चैनल पर देख सकते हैं कुछ महिन देड महिना पहले बना यहां तो इससे पहले जाएंगे तो आपको मिल जागा सब्लाइर कंपनी के बारे में ठीक है क्योंकि जो लोग एजेंट लोग ओर जो बेकार एजेंट होते हैं उनको वो तो बताते आपको ऐसा काम करना होगा, इंडोर हेरपर्म काम करना होगा, यहां पर काम करना होगा, बहुत अच्छी कमपणी है, इसके नाम पर आपसे लाग, डेल लाग रुपई भी ले ले लेते हैं, हेलफर के जोब पे मैंने देखा है, कि एक लाग, बीस आज आज तीसती साजार पूरा पेमेंट कीजिए एक बार फिर आप लोगों से बोलता हूं आप लोगों को जो भी पेमेंट करना हो सबसे पहले आप पेमेंट आठ से दस अजार रुपे ही करें तब तक जब तक आपका वीजाई स्टंप ना हो जाए चाहे ओओ आपका एजेंट आपका आफिस वाला आपका भाई कियूं ना हो आप उस पर भरोसा नहीं कर सकते ऑ़े आपक Despite पैसे बहुत मुश्kay से लगा आते हैं हम आपके पास हो सकता है आपने साधी अरव-जाने के लिए किसी इस से बियाज के पैसे लिए हो किसी इधार पैसे लिए हो और अगर आप ऐसी कमपनियों में जाकर फज जाते हैं वहां जाने के बाद आपको दिक्कत परसानी होगी तो आप जो पैसा ब्याज पे लिए है वह भी आपका पैसा बढ़ता जला जाएगा आपके करज बढ़ती जाएगी आपका करज खतम नहीं हो पाएगा तो इसलिए आपसे बोलता हूँ कि आप लोग जो भी काम करवाएं पहले पैसा की पैसे की बात बिल्कुल ना करें जिस भी आफिस में जाएं भाई पास्पोर्ट रख लो मेरा कोई दिक्कत नहीं है लेकिन मैं पैसा आपको तैभी दूँँगा जब मैं मेरा बीजा अनलाइन सो कर जा स्टम्पिंग चेक कर लूँगा मैं कमपनी के बारे में जान लूँगा आपने जो बताया था कंपनी वही कंपणी है तो वही काम है हमारा तभी मैं आपको पूरा पेमेंट करूँगा नहीं तो नहीं करूँगा अगर वह आफिस वाला एजेंट आपका अगर अच्छा जादे जी तम मैं आपका काम करूंगा तो ऐसे लोगों से आप बच के रहा ना ठेक है तो वीडियों फिलाल के लिए बस इतना ही हमेरे जी जाज़त दुआ में आद रहा कि आला हाफीज